यह बच्चों कल देखिक चल्चा गताथा में जो है इसमें तरण प्रगास्टी में व्यदिकर्ण विए तरण प्रगास्टी आपका चेटर है वे आप्टिक्स इसमें आर्गियां का व्यदिकर्ण संबंधी त्विक रेखाचित प्रियोग को पढ़ाँगा तिसमें बैंडर इसमें जुकिए ये दो स्रोत आंडेक प्लास्मिक फ्रोत एस अर् légund देसक्त आज और इससे जो है कि अद्दाजा लगाते हैं कि हर जगह जो है प्रकास नहीं पहुंच पारता और इसमें वाई जो है कि इसमें इनकी चड़ाई के बारों बताएं इने फ्रिंज करते हैं क्या यंग ने जब सूर के प्रकास को सूची छित्रियस पर आपकित कराया तो देखा कि यंप पर्दे पर आपको जो बैंड में रहे थे जो फ्रिंजे स्वेथ पर्टी का ब्राइट और डाल देखें अल्या वी है अब भी है कि सब्राइट स्वेथ पर देखा है और यह जो है डी जा दो तरह की पर्टी का आपको देंगे हो बिलीज़ा है बी और डी से हमने संबोधन किया है इनमें जो अलग अलग चड़ाईयों की कुछ रंगीन पट्टियां प्राप्त हुए इस प्रियोग से यंग ने प्रकास की तरंग प्रकित की पुष्टी की क्या प्रकास के तरंग की पुष्टी की जैसा कि आपने देखा है को हां हमने चित्र में लिखा है कि मान लीजिए यस्वन यस्टू तो पहले तो यस प्रकास को लगाया गया है अब क्या करते हैं इसमें जो फ्रिंजों की आकृती है इस पर एक लंब डाला गया है इनके बीच एंगल थीटा बन रही है परदे पर ब्यातिकरण फ्रिंजों की वास्तिक आकृती क्या है आतिपर्वलेयाकार होती है यह आतिपर्वलेयाकार की जब उसको बैंट कि आई आप इसमें पड़्या गड़ती रूप में इसको आख लेते हैं लिखिए मान लिया यस्वन यस्टू का मत्धि बिर्दुशी है कि इसको माना क्या है कि इसको माना क्या है और यस्टू का लंबार्धक स्यों पर्दे पर अब इसमें जो है स्यों की बीच की दूरी यस्वन यस्टू को लबड़ी है यह स्वान यस्टू इक्वल पूर्दी है और यहां में कैट्टल दी किसे बीच की दूरी है सी यो इक्वल क्या है कैट्टल दी बात के लिए हो गई अब यहां कैट्टल दी जो है अब आईए इसके मैजमेट्कल में चलते हैं सबसे पहले क्या करते हैं इसे बिंदू ओपर पहुंची दोनों तरंगों के पीच क्या है पतांतर सुन्य है और वहां संपोशी बेती करानवागा क्या है संपोशी दीट प्रिंट क्यों होगी दीट फ्रिंट यहां को है दीट और अदीट प्रिंट और शंपोशी है अब ऐसे में यसवन से यस्टूपद क्या है दाला की अलम्प यसवन से यस्टूपद डाला की अलम्प क्या है यसवन ए है टीगर को जरा देखिए इसको लिखवाएंगे नहीं आप बिंदू पी पर दोनों तरंगों के बीच पथांतर निकालें क्या बिंदू बिंदू पी पर दोनों तरंगों क्या लिखेंगे बिंदू पी पर दोनों तरंगों के बीच पांतर निके बिंदू पर दोनों तरंगों के बीच पांतर पांतर का मतल समझ रहे हैं एक को यहां है यह चुपी है दूटर यह चुपी है और बच्चों यह है यह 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 जोगा हम यह कि पर यह निगालिये mGAI अधाना दद्धा यह जो सब्सक्तुप प्गाइड लेखिर फूब्र इस टूժी माइनस क्या उद्धा इस फीवाइनस क्या सब्सक्ताना दंक कि प्धान कर S2P minus S1P equal S2A S2A प्रेटर की जो है ओर देटर थाइम स्मार्टी है ऐसी स्थिति में क्या करेंगे उपर्यूक्त चित्र से देखे S2A divided by S1 S2 S2A divided by S1 S2 यह रापर होगा किसके ΔEX divided by T sin theta ΔEX divided by T equal sin theta बोट कर लिए चलिए इसी तरह OP by OC इसी तरह OP by OC equal to what Y by T बोट कर लिए यह बराबर होगा इस तरह बराबर होगा 8,5 theta इस बात क्लिए हो गई आप चुकी स्माइटल D जो है D से बहुत लिटर है theta सूक्ष महे अता theta बराबर sin theta बराबर 10 theta क्या theta अती सूक्ष महे अता यह सभी बराबर है यह सब्सक्राइट क्या है इक्वल है आइसे इस दिती में डेल्टा एक्स डिवाइट बाइट बाइट दी डेल्टा एक्स डिवाइट बाइट इक्वल y डिवाइट बाइट बैक्टर दी दोनों क्या होगे एक उसरे के बराबर होगे तो y इक्वल y कमान दिखा दिए क्या y इक्वल या y इक्वल d बाइट इव इसको जो है आप इक्वेशन नमबर वन आप इसी तरह दीट फिर्ज के लिए निकाले दीट फिर्जों की सितिया दीट और आदीट दीट फिर्जों दीट फिर्जों की सितिया में बच्चों जो है उसमें चुकी ये डेल्टा एक्स इक्वल y लैंडा होता है जहां y इक्वल टू जीरो वन टू हम लिखाएंगे नहीं इसको आप सुनते जाएए और इसको नोट कर लिजिएगा क्या यन की बैलू हम रखते हैं जीरो वन टू और डेल्टा एक्स इक्वल टू यन लैंडा यन बढ़ता जाएगा तो सीधे आईए फार्मूले पर चलते हैं समीग्राट एक से वाई यन दीप्त दो निकालना है एक दीप्त निकालना है एक आदीप् चलताई समीग्रा एक से य एक दीं आपर भरभू का बच्छा एन दीप्त ना नडीप्डा गवाई दीप्त इसे नडीप्त दोड़ क्याएं नडीप्त द्वाई दीप्त आपू जहाँ यान इकोल तो जीओ वाइंट वाइंट फूआ ठीक यह तो दीप्त प्रिंज के लिए हो गया इसी तरह आधीप्त प्रिंजों की सित्यां अधीप्त प्रिंजों की सित्यां आधीप्त प्रिंजों के लिए वहां दिखेंगे वाइंट अधीप्त क्या वाइंट अधीप्त ये परापर होगा क्यों क्या लिखिए यह माइनस वन बाइटू यह माइनस वन बाइटू दिखेंगे यहां जो है यहां यहां गमान जो है कि इस तरह दीप्त और आधीप्त फ्रिंजों की स्थित्यों है हम निगाल लेते हैं ठीक है तो बच्चों इस वीडियो में बस इतना ही इसके बाद और जो है हम लोग निगालेंगे फ्रिंजों की स्थित यहां इसके बाद जो आप फ्रिंज suc कीatarak कि निकालेंगे ठीक है ऑफ इसको जो है और बिखाओ की चौराई के बारे में आपको को पता यह जा है कैसे इसी में ऐसी में किया जानते हैं बीटा-दीप्त और बीटा-धीप्त निकालते हैं जिसको आप जो है एक बंड़ी प्रकास से उत्पन ब्यतिकरण के लिए होता है और वहाँ थीटा जीरो इकुल होता है बीटा डिवाइड बाई डी और लैम्डा डिवाइड बाई डी दिक देखा छित प्रियोग में यह है यंग के द्वारा दिखाया गया कि जैसे जो एंगुलर फ्रिंट वि इस प्रिंटा इकुल पैंट डीटा इकुल वाइड वाइड लिए इस तरह आप निकल लेता है इसके बाद जो है आप इस से समझे दुमेटर अल करेंगे और अभी जो है इसी पर एक आंगी खल करके आपको इस बात को जो है कंफर्म करा दे रहा हूं